वेलकम डियर स्टुएंट स्वागत आप सभी को बाइलोजी क्लासेज में डियर स्टुएंट आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और यूश्टी के जो एक्जाम हुए हैं 2022 के उनके पेपर के शॉलेशन के बारे में और यहां पर जो पेपर है वह बीसी पार्ट फस्ट और यहां पर दिया जाएगा और आपको यह 10 नंबर मिल जाएंगे इसकी यहां पर लिमिट दी गई है कि आपको यहां पर मैक्जिमम जो वर्ड होते हैं इनके आंसर के लिए वह 25 वर्ड रखने है ठीक अगर आपको जाब जारा है तो कोई दिक्कत नहीं है इससे आपका ज इस्ट्रक्ट्ट्र अडप्टेशन यानि कि संद्रशनात्मक अनुक्लन क्या है तीसा कि उसने डिफाइन सीलोम यानि की देगवा क्या होती है एं नेक्स फॉर्थ नंबर के जो क्यों सने वह गिव डिफ्रेंस बेटिविन पोलीप एंड मेडुसा यानि कि आपको अंतर ब लिखने है कि उसे नंबर च्छे जीवासम चाप क्या समझते हैं यानि कि वाट दू यूंदेस्टेंट बाइफोसिल एंड नेक्स्ट शेवन नंबर एक्स्ट्रेंद टर्म पैंजिया पैंजया जो वर्ड है उसको समझाईए नेक्स्ट कि उस नंबर नो डिफाइन आर्के प्लंग यानिकी आर्केप्टरिकस को समझाईए नेक्स्ट लास्टेस का गिव क्लसिफिकेस्ट ओफ एसकेरी जैनिकी आपको यहां पर एसकेरी का क्लासिफिकेस्ट भी बताना है लाइन अगर हम यहां पर दस जो टैन क्यूस्टिन है उनको अगर हम ओवर ओल देखें तो जो क्यूस्टन न वो आपके क्लासिफिकेशन से पूशे गए हैं ठीक है बाके तो आपके पूरे सेक्शन से पूशे गए हैं अब इनके जो आनुसर हैं उनको यहां पर डिसकस करते हैं के पार्ट फस्ट में पहला कि उसनल वाट इज जो जोग्रोफी यानि कि प्राणे स्विश्य होता कि दिखेंगे वहां पर दो वर्डों से मिलकर बिनाऊता है यह दिए जो पर्थी और प्रत्थ्वी और ग्रांव करना यानि कि प्रत्थ्वी के बारे में हम वर्णन करते हो तो उसे incense कहते हैं और यदि इसमें प्रथ्वि क Him वरन करते हैं तो से कहते हैं अगर हम यह ऊपर बात करें से氣जा को रिटन करने की तो यह पे इंगलिस की स्थेट जो है वो लिख सकते हैं कि ए ब्रांच of biology that is primarily concerned about the Geological Distribution of Animals यानि कि यो के भोगलिक वितनन से सम्मंदित विज्ञान जो होती है उसे प्राणि भोगल कहा जाता है Next Question जो है वो आता है Explain Structural Adaptation यानि कि जो संदाचना अत्मक अनुकुलन है उनको यहाँ पर स्पस्ट कीजिए तो अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर क्या होता है कि जो भी Living Organism होता है ठीक है वो अपने संदाचना में जो भी परिवर्तन करता है एक Environment के कारण या Environment के बदलने के कारण तो उसे हम संदाचना अत्मक अनुकुलन कहते है इससे क्या होता है इससे इनके संदाचना में क्या होता है Modification होता है ठीक है काफी सारे Level का Modification होता है और यह जो Modification होता है वो इस पर स्टूप से में बाहरी रूप से या इस पर स्टूप से में दिखाई देता है जैसे कि अगर हम आपकर बात करें जिराफ के अंदर लोंग नैक होती है यानि कि जो जिराफ की लंबी गरदन हुई है वो भी कैया इस्ट्रक्चुरल अडप्टेशन है ऐसा ही फिस के अंदर जो गिल्स है वो भी कैसे नवर की अनुकुलन है नेक्स्ट में यह बात करते हैं वह अनुकुलन जो प्राणे अपन कीजिए तो देउग होती है जिसमाल लीजे यह क्या होता है यह इस अनिमलल के गार इस एनिमलल के सरी के अंदर यह गट पाया जाती है इस गटके और बोडी वोल के बीच में जो होता है जो स्पेस ना इससे बोले лист तो इसको शीलोम बोलते हैं यानिका अगर हम सिंपल टम में बात करें तो जो शरीर के अंदर खोकले संद्ट नहीं होती है उसे शीलोम का जाता है बोडी कैवेटी का जाता है आनसर गूर्प में लिख सकते हैं शीलोम इस ए बोडी कैवेटी इडिज प्रजेंट बिट्विन बोडी वोल एंड गट वोल इडिज गोड़ क्या सीलोम नेक्स्ट क्यूशन है गिव डिफ्रेंस बीट्विन पॉलिप और मेडुशा में क्या अंतर है तो देखें भई पॉलिप और मेडुशा दोनों क्या ओबेलिया जो एनिमल है ठीक है उनके जो जोईड से पर रूप ह पॉलिप को हम हाइड्रेंट भी बोलते हैं तो इनमें अंतर क्या होगा तो पॉलिप जो है ठीक है यह वाला जो जोईड से है पॉलिप वह नूट्रेंट जोईड से यानि कि पॉसक जीवग है पॉसक जीवग और जब की मेडुशा जो है वह एक फ्री लीविंग जीव है लीविंग ठीक है एयनिमल है और इनने डिवेंट देंगें के लख नत वह जो होते की सबकर ने कि जियुकल सकता है नेक्स बात करें और उसमें और गर एक्रेंट होते हैं जबकि जो मेड़ू ना उसमें और प्रजेंट इसमें पोर्ट की नहीं कि यहां पर नॉट के रूप में दिया गया कि पॉलिप जो है वह ओबलिया कोलोनिका फ्री लिविंग जुईड्स होता है क्योंस नमर पांच क्योंस नमर पांच ग्यू लासिफिकेशन ऑप टेप पर्म यानिकि टेप पर्म को वरगिगरत कीजिए तो देखे टेप पर्म का हम यहां पर सबसे पहले प्रकूस you कि बात करें तो यह एनिमल है ग्म हो जाएगा फालम की बात करें तो प्ली हलमन्थी जिसका प्ली चप्टेकर मी क्लास ओय 와서 है और है इसका सैलो फेलीडीFamilis स्का टीनिडी और genus जो इसका है वो टीनिया और इसपसी जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ही होती है जैसे की टीनिया सोलियम और टीनिया सैगेनेटा यह क्या है तो इस परकार से यह जो टेपम है उसका क्लासिफिकेशन है आप इजलिस को याद कर सकते हो कि उसनल्बर सिक्स कंट की आपको मोलसक का के फालर करेक्टर लिए कौन से करेक्टर से हैं बटेमिया फीर मेंश्रेन ग्लूड कर रहें वाम और और छमिर पैस्वाटर और मैर प्रिछने म थैंभलë करेंगर दोसरा करेक्टर इनका जो बोडी का level organization होता है ना वो organ type का होता है अंग type का होता है right next question number 3 body के अंदर के होती है cavity पायती है अंदर के होती है cavity होती है हम सीलोम बोलते है next नेकि इनकी body जो होती है वो शोप type की होती है यानि कि यह smooth animal होते है like जो पाइला है next characters का है body covered होती है by calcarous cell यानि कि इनकी जो बोड़ी होती है उसके उपर एक कबच पाई जाता है कैलकेरिया का कैलेशिम कार्बोनेट का एक्स्ट करेक्टर इसका नमबर 6 मस्कुलर फूट इनके अंदर लोकोमोशन प्रोसेस में हैल्प करता है तो यह आपका अंतीम वह हो जाएगा इसके अलावा काफी सारे इसके अंदर इंटरनल फर्टिलाज़ाशन या एक्टरनल फर्टिलाज़ाशन भी होता है नेक्स्ट इंडरेक्ट टाइप का इन में पाइदता है कि उसे नंबर साथ कि वाट डू यू एंडेस्टेंड फॉसिल यानि कि जीवासमों से आप क्या समझते हैं तो जीवासम की बात करें तो यहां पर बहुत सिंपल से इसका क्या है डैफिनेशन दिया गया है खोदने पर जो आउसे समय प्राप्त होते हैं ना उ नस्ट होने के पश्चात वो हमारे प्रत्यू में एक परत के रूप में जमा हो गया और उन परतों को हम यहां पर अब खोद करके बाहर निकालते हैं तो वो जीवासम कहलाता है क्या कहलता है वो जीवासम और यह इस पेसली एनिमल और प्लांट के दबने के कारण ही हुआ ह तो फोसिल आर्दा रिमैन या माक्स ओफ प्लांट अनिमल देट लिव ए वेरी लॉंग ताइम अगो जैनकि बहुत सौल पहले यह रहे होंगे दे आर यूजुली फांड इन रोक एंड इस टॉन और यह चट्टान और पत्थर के रूप में हमें क्या हो रहे हैं इस पेसली प्राप्त हो रहे हैं तो यह फोसिल कहलाते हैं नेक्स यूशन है क्यूशन नमबर आठ एक्स्प्लें दा टर्म ऑफ पैंजिया पैंजिया सब्द जो है उसको परिवासित कीजिए तो देखें पैंजिया सब्द बहुत सिंपल है आप इसे आम से समझ सकते हो हमारा जो प्र द्रिफ्ट होता है माधी विस्तापन होता है उस कंडिशन के कारण जो हमारे एक प्रत्व का टुकडा है वह टुकडा दो भागों में तूट गया कितने भागों तूट गया दो भागों में तूट गया जिसके एक पार्ट को बोला गया गोडवाना लेंड भाग जबकि द दूसरे पाट क्या है गोडवाना है तो इसे हम सिंप्लि लिख सकते हैं कि पैंजिया वाजे सुपर कंटिनेंटल यानि कि यह एक क्या है उप महाधीप है जो की डैट एक्जिस्टेट डूरिंग दा लेट पैलोजोइक एंड अर्ली मिजोइक एरा जो की एक्जिस्ट करता थ अगला कि उसन नमर नो डिफाइन आर्के अप्टेरी यह लानिकी जो अर्के प्रिमिट्व टाइप का बरड है ठीक है जिसके फैदर पाए जाते हैं बट इडिज फॉस्टिलाइज इसके लेटन लोकसी यानिकि यह जो है केवल एक ज्वासम के रूप में हमें प्राप्ट हुआ है more like that of a small dinosaur जैसे कि एक तरीके से छोटा डायनासौर हो उस परकार से तो यह क्या होता है वैसे इसको आप अलग तरीके से परकार गया है तो इसे आर्क प्रेश कहा गया है कि उसने पार्ट फस्ता गीव क्लासिफिकेसिन आप एसके देना है तो देखें फीता करमी जो था वह टेप वर्म जो था वह प्लाटिकल मेंदीज गता जबकि एसके जो है वह एसके हलम इसका एनिमल यानिकि उससे थोड़ा स तो इनका जो फाइलम है न वो डिलेक्टली ही नीमे तोड़ा देखने को मिल सकता है उनका फाइलम के अबर फैलम है occurring है नेक्स्ट ओर की बात क्रें तो एसके CT और परकार से हमने यहां पर पार्ट फस्ट के जो पार्ट फस्ट आता है उसके सभी कमपलसरी जो क्यूसंस हैं उनको यहां पर सोल कर लिए हैं ठीक है नेक्स्ट वीडियो में अब जो सभी जो करेंगे बेसे पार्ट फस्ट एर के सेंड पेपर के पार्ट फस्ट वर्च सोट क्यूसं के आंजर के बारे में कि में आए